अस्सलाम वलेकुम पेरे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम स्कूल एंड कॉलेज इस्ट्रेंड का रमजान में टाइम टेबल कैसे होना चाहिए वो देखेंगे देखें नेक्स्ट मन्थ से रमजान शुरू होने वाला है और आप लोग भी जानते ही होंगे कि रमजान का मन्थ कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक मुसल्मान के लाइफ में रमजान के मन्थ में ही अल्ला पाक ने हम पर रोजे फर्स किये हैं रोजर रखने के साथ साथ और भी अबादते जुड़ी हैं लाइक तरावी की नमास और कुरान पाक की तिलावत तो इस मन्थ का अच्छे से benefit उठाके इसी साल मक्फिरत करवाने का अल्ला पाक ने हमें एक और मौका दिया है और हमें ये साल का रमजान भी अता किया है तो इस मन्थ का अच्छे से benefit उठाने के लिए आपको proper time management आना चाहिए ताकि आप इबादतों के साथ साथ अपनी पढ़ाय भी कर सके mostly college students के exams अभी होने वाले होंगे and जो school students है उनके new session शुरू होने वाले है तो ये video आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा important होने वाला है तो ये video को देखने से पहले comment में ये जरूर बताइएगा कि आप कौन से class के student है and अगर आप college में हैं तो आपके exam कब से कब है and इंशाला करके ये नियत भी कर लिजेगा कि ये video में मैं जितनी भी चीज़े बताने वाला हूँ वो चीज़ को आप follow करेंगे ताकि आप इबादत के साथ साथ अपनी पढ़ाई भी कर पाएं तो चलिए हम video को शुरू करते हैं तो देखे आपको अपनी दिन की शुरुआत करनी चाहिए सुबद 3 बजे से आप 3 बजे उठ जाएए उसके बाद मिस्वाक या ब्रश कीजिए I prefer कि आप मिस्वाक कीजिए मिस्वाक करने में बहुत जादा benefit है ये मूँ को खुश्बुदार करती है मसूडों को मजबूत करती है नजरों को तेज करती है मेदे की इसला करती है ये सुननत पर अमल के 22 है नेकियों में इजाफा है फरिष्टों को खुश करती है और रब को राजी करती है इसके अलावा पेट की बिमारी हो या पुराना नजला या फिर कान और गले में तकलीफ हो या दिल की जिलियों में पी पा गई हो तो पीलू ट्रीस की रूट्स से बनी मिस्वाग बहुत फाइदे मन्द होती है इनके लिए मिस्वाग के तालुक से ये कुछ हदीसे बयान हुई है इसकी पूरी डिटेल्स जानने के लिए आप तिब्बे नबुई और जदीद साइंस एक बुक है आप ये रिफर कर सकते हैं खेर इनसे ये तो पता चली गया होगा कि मिस्वाग करने में बहुत जादा फाइदा है दुनिया का भी है और आखिरत का भी है मिस्वाग कई तरह की शाखाओं से की जाती है मसलन जैतुन, पीलू, नीम, बबूल, केकर वगरा लेकिन अगर जैतुन आपके पास ना मिले तो आप पीलू से ही मिस्वाग कर सकते हैं तो हमने ये देखा की मिस्वाग करने के कितने फाइदे हैं चलिए, अब हम वीडियो के तरफ आगे बढ़ते हैं तो उठके सबसे पहला काम मिस्वाग या ब्रश करना है उसके बाद वजू बना के तहज्युत की नमास के लिए खड़े हो जाना है देन तहज्युत की नमास के बाद आप लोग सहरी कीजिएगा देन ये करती करते टाइम हो जाएगा 3.45 अ.M नाव आप 3.45 से लेके 4.15 तक आप लोग कुरान की तिलावत करिए इसमें पहले आप ये प्लैनिंग करना की आपको क्या-क्या पढ़ाई करना है दिन बर में उसके बाद पढ़ाई शुरू कीजिएगा नाव आप नमास पढ़ने के लिए मजजिद जाईए और फिर मोशली मैं वॉक करने को प्रिफर करता हूँ बट रमजान में वॉक करना नहीं कहता क्योंकि दिन बर आप भोके रहने वाले हैं तो आपको अपनी एनरजी बचा के रखना होगा तो मजजिद से नमास पढ़के घर आना और उसके बाद सो जाना तो 5.45 से लेके 7.45 तक 2 आवर्स की नीन लिजिएगा देन उठके स्कूल या कॉलेज जाएगा मैं स्कूल या कॉलेज का टाइम 6-7 आवर्स मान रहा हूँ तो 8 बजे से लेके 2 बजे तक स्कूल या कॉलेज जाएगा और अगर आप लोग स्कूल या कॉलेज 10 बजे जाते होंगे तो आप लोग सुबा 7.45 को ना उठकर 8.45 को उठना जोकि आप लोगों को दोफैर में सोने का टाइम नहीं मिलेगा तो आप लोग 1 अवर सो लेना थोड़ा जादा तो जो 2 बजे आएंगे स्कूल या कॉलेज से तो आप लोग जोहर का नमाज पढ़के कैलूला करना कैलूला करने के बाद जब आप उठोगे तो आपका माइंड बहुत ज़ादा फ्रेश हो जाएगा और उसके बाद फिर 3.15 से 5.15 तक 2 पोमोडोरो साइकल कंप्लीट करिएगा और उसके बाद असर का नमाज अदा करिएगा और फिर कुरान पाक की तिलावत करिएगा और फिर उसके बाद आप लड़का हो या लड़की आप लोग इफ़तारी बनाने में घर वालों का साथ जरूर दीजिएगा चाहे आप लोग बहुत रिच भी क्यों न हों और आप के घर में शेफ क्यों न हो बट फिर भी आप किचन में जाईएगा एंड इफ़तारी बनाने में हल्प करिएगा क्योंकि रोजे दारों की इफ़तारी बनाना बहुत स्वाब का काम है और अल्लापाक आपको इसका अजर भी देंगे इंशाला और फिर इफ्तारी जब बन जाए तब आसपास के एरिया में बाटने भी खुच जाएगा इसका भी बहुत ज़ादा स्वाब है तो फिर इसके बाद आप लोग इफ्तारी करने के बाद मगरीब की नमास पढ़िएगा और फिर कुरान की तिलावत करिएगा देखे हम लोग मौर्निंग में देन असर के बाद और अभी मगरीब के बाद कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं हमें इतना करना होगा तब ही जाके हमारा कुरान पाक one month में complete हो पाएगा now अब कुरान पाक पढ़ने के बाद आप लोग इशा की नमास तक जो कि mostly 8.45 या 9.00 पीम तक होगी तो one hour का time यहाँ पर आपको मिल रहा है तो इसमें आपको अपने course से related चीजे पढ़नी है तो यहाँ पर आप 50 मिनट का एक और 25 मिनट का एक pomodoro cycle complete करिएगा तो इतना करने के बाद आप इशा की नमास पढ़ने के लिए मज़िद जाएगा और इशा की नमास के बाद तरावी अदा करिएगा and हमारी बहने घर पर ही इशा की नमास and तरावी की नमास अदा करिएगा तो इतना करते करते साड़े दस बच जाएगा now अब आप ठक चुके होंगे बहुत जादा तो घर आके डिनर करके आप सो जाना please mobile use मत करिएगा ये आपकी नीन को impact करेगी please रमजान के टाइम में mobile phone का use बहुत ही कम कर दीजेगा क्योंकि time बहुत ही कम है और काम बहुत जादा तो बस one month की ही बात है mobile का use जितना कम हो सके आप उतना कम करिए और अगर mobile phone का use कम कैसे करना है अगर आप ये जानना चाहते हैं तो उपर आई बटन में आपको ये वीडियो मिल जाएगा आप ये वीडियो देख सकते हैं वीडियो का link आपको description में and end screen में भी मिल जाएगा तो आप वहाँ से भी इस वीडियो को देख सकते हैं अब हम बात करते हैं कि जो लोगों का school या college का time 10 से 4 है तो आप लोग 8.45 को ओट कर एक 50 मिनट का pomodoro cycle complete करिएगा and उसके बाद school and college जाएगा and आने के बाद आप बहुत ठक चुके होंगे तो आने के बाद आप अच्छे से मस्त से थंडे पानी से वजू करके मस्त साफ fragrance लगा के साफ कपड़े पहन कर ready हो जाएगा and फिर उसके बाद 30 मिनट का अराम करिएगा ये ऐसा करने मैं इसलिए क्या रहा हूँ क्योंकि अभी गर्मी का मौसम है तो घर आने के बाद आपको प्यास लगेगी बहुत जादा बट आपका रोजा है तो आप पानी भी नहीं पे सकते हैं तो इसलिए थंडे पानी से जब वजू बनाएंगे तो आपको काफी बेटर लगेगा इन्शाला and उसके बाद जब फ्रेग्नेंस लगाएंगे तो वो भी इफतारी तक आपको चार्ज कर देगी तो इतना करने के बाद आप अब कुरान पढ़ना कुरान पढ़ने के बाद आप असर की नमाज अदा करिएगा and फिर 6 बजे तक फिर थे कुरान पढ़ने के बाद इफतारी बनाने में हेल्प करिएगा and फिर इफतारी के बाद नमाज के बाद आप टाइमर लगा के 25 मिनट सो लेना नई तो तरावी की नमाज में बहुत ज़ादा problem होगी आपको तो 25 या 30 मिनट सोने के बाद जब आप उठेंगे उसके बाद आप अपनी course का पढ़ाई कीजिएगा आप यहाँ पर 50 मिनट का एक pomodoro cycle complete करिएगा and फिर इशा की नमाज अदा करिएगा and उसके बाद तरावी की नमाज then फिर घर आके डिनर कीजिएगा and फिर सो जाईएगा तो चलिए अब आपका time calculate करते हैं कि कितना hours पढ़ाई हुआ and कितना इबादत तो देखे morning में हम लोगों ने 50 मिनट का एक pomodoro cycle complete किया है and उसके बाद afternoon में 2 pomodoro cycle of 50 minute कुराण पाक कितना देर पढ़ रहे हैं वो भी देख लेते हैं तो देखें, आप थर्टी मिनेट्स तहजद की नमाज के बाद तिलावत कर रहे हैं and असर एं मगरीब की नमाज के बाद तिलावत कर रहे हैं तो लगबग एक से देड़ अवर हम कुरान पाक के तिलावत कर रहे हैं तो इंशाला हमारा एक कुरान कम्प्लिट हो जाएगा इसी रमजान में आप देखते हैं जिनका स्कूल या कॉलेज का टाइम 10 से 4 है तो वो लोग कैसे करें तो देखें आप लोगों ने मॉर्निंग में 2 पचास मिनट का एंड इवनिंग में पचास मिनट के एक तो टोटल 3 अवर की पढ़ाई कर रहे हैं आप लोगों के लिए पढ़ाई का टाइम कम है इसलिए क्योंकि आप लोगों का स्कूल एंड कॉलेज का टाइम आफ्टरून में है और अभी गर्मी है तो काफी dehydration होगा बॉडी में जिसकी वज़ा से आपका energy loss होगा तो इसलिए 3 अवर्स की पढ़ाई आप लोगों के लिए enough है तो देखिए अब बात करते हैं कि जो लोग स्कूल में हैं वो लोगों का exam भी हो गया होगा, results भी आ गया होगा and new session शुरू होने वाला होगा अपरेल में, तो आप लोग try कीजिएगा कि अपरेल में जितना कम हो सके उतना कम स्कूल जाइएगा, बात में vacations के बाद यहाँ पर आपका जो attendance कम हुआ होगा आप उसको वहाँ पर cover up कर लीजेगा बट अभी जितना हो सके उतना avoid करिये school जाना ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा time इबादत कर पाएं और रमजान के मन्त का benefit उठा पाएं तो आप लोगों का weekend का time table कैसे होना चाहिए यह चीज हम लोग इस वीडियो में नहीं देखेंगे तो आप लोगों का weekend का time table कैसे होना चाहिए वो हम लोग next वीडियो में देखेंगे तो अगर आप college student है या तो आपके exam हो चुके होंगे and आपका vacation भी शुरू हो गया है तो आप लोगों के लिए असानी होगी बहुत बड़ जो हमारे भाई बेहनों के exam साइस मन्त में उनके लिए बहुत मुश्किल होने वाला है और जो लोगों का competition exam है after Ramadan like JE, NEET, SSC, UPSC, etc उनको बहुत ज़ादा problem face करना पड़ेगा तो देखिए आप लोगों का जो college है आप लोगों college तो जाना नहीं होगा and सिर्फ Rosa and पढ़ाई ही करना होगा तो आप लोगों के लिए मैं एक separate time table लाऊंगा इंशालला बहुत ही जल्दी ताकि आप लोगों को भी proper time management करके exams में बहुत अच्छा perform करें and आप भी काम्याभी हासिल करें आपको भी जो भी exam आप दें उसमें इंशालला आपको success मिले तो चलिए अब हम थोड़ा रमजान इतना important क्यों है वो भी जान लेते हैं तो सबसे पहला रमजान is the best month of the year रमजान का महना सारे महनों में सबसे best है क्योंकि इस महने में कुरान पाक नाजिल होई थी और ये महिना blessings, mercy and forgiveness की है और इस मन्त में जन्नत के आठो दरवाजे खोल दिये जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बन कर दिये जाते हैं और शैतान को भी कैद कर लिया जाता है और सबसे important बात इस मन्त में हमारा reward 70 times कर दिया जाता है हर हर नेकी करने पर आपको 70 times जादा स्वाब मिलता है and सबसे important है night of लैलतुलकदर लैलतुलकदर की night इस night में की जाने वाली इबादत या अच्छे आमाल 1000 मन्त में किये गए इबादत and अच्छे आमाल के बराबर है 1000 मन्त मतलब 83 years and 4 months होते है and हम humans की average life 60 to 70 years की होती है यानि इस रात में किया गया इबादत का स्वाब 83 years and 4 months में किये गए इबादत के बराबर है अल्ला पाक हमें पूरी जिंदगी इबादत करने का स्वाब एक ही रात में दे देते हैं इस रात में मस्जिद में कियाम करिए जिकर इलाही करिए पुरान पढ़िए दरुषरिफ पढ़िए दुआ करिए अल्ला से माफी मांगिए and मगफिरत की तलब करिए तो अल्ला पाक से दुआ है कि हम सब को इस साल रमजान में जादा से जादा इबादत करने की तौफी कता फरमाएं और हमें लैलतुलकदर की रात में इबादत करने की तौफी कता फरमाएं और हमारे अगले और पिछले सारे गुनाह को माफ कर दें तो प्यारे दोस्तों रमजान आने से पहले ही आप उसकी तयारी करना शुरू कर दें और यही मौका है आप इसमें अपना एक अच्छा सा रूटीन बना सकते हैं अगर आप इस टाइम टेबल को फॉलो करेंगे तो आपके पास बहुत सारा टाइम बच जाएगा और उसमें आप बहुत सारी प्रोडेक्टिव चीज़े भी कर पाएंगे अभी तो रमजान में इबादत में टाइम दीजिएगा बट रमजान के बाद ये जो इबादत का जो टाइम है और जो रोजे का जो टाइम है ये आप दूसरी चीजों में जो आप प्रोडेक्टिव चीज़े कर सकते हैं आप उन चीजों में आप अपना टाइम इन्वेस्ट कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो को यहीं end करते हैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही आएगे इंशाला आगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा और आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो दूसरों के लिए भी बैनिफिशल होगा तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कर दिजी और कमेंट में अपनी राई का इजहार जरूर दीजिएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा and next कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए वो भी बताईएगा आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए thank you very much मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफिज